लग रहा है ना बिल्कुल जूसी, स्पाइसी एंड bhuna chicken. जी फ्रेंड्स, इसका नाम है bhuna chicken masala. ये बहुत कम टाइम में और बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो जाता है। और ये रेसिपी मेरे सिस्टर की है, वो आई हुई थी तो मैंने उनकी भी रेसिपी आप तक शेयर किया है। और एक बार आप बनाइए और खा कर देखिए। तो चलिए हम देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। Hello friends, sadaf crispy cooking zone में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी chicken bhuna masala, मेरी सिस्टर बनाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने दो चम्मच तेल ऐड कर लिया है कुकर में। तेल जब गर्म हो जाएगा तब मैं उसमें ऐड करूँगी एक दो तेज पत्ते। फ्लेम जो होगी वो बिल्कुल मीडियम होगी। फिर कुछ खड़े मसाले हैं, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, ज़ीरा, काली मिर्च, जावित्री, ये सारे मिक्स कर दूंगी तेल में। फिर मैं उसमें हाफ के जी फाइन चॉप की हुई मैं उसमें प्याज ऐड कर दूंगी। और प्याज जो है वो बहुत फाइन चॉप कीजिएगा। फिर इसमें पाँच से छः मैंने सूखे ड्राई चिलीज़ हाथ से तोड़ ली थी, वो मैंने डाल दी है। और मैंने जिंजर गार्लिक लिया, जिंजर को मैंने थोड़ा सा ग्रेटेड ग्रेट कर लिया था। और कुछ लहसुन की कलियां हैं। नमक अकॉर्डिंग टू your test, मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है। और ख़सख़ास पोस्ते का दाना मैंने वॉश कर लिया है, उसे हाफ चम्मच मैं यूज़ करूँगी या ऐड करूँगी। मिक्स करना है इसे हाई फ्लेम पर, और फ्लेम जो है बिल्कुल हाई होनी चाहिए अभी के लिए। और इसे भूनना है पाँच छः से सात मिनट के लिए, ताकि ये प्याज जो है वो बहुत अच्छे से भुन जाए और थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। इसका जो कलर होता है वो एकदम लाइट जो गोल्डन होता है वो कलर का चाहिए। तो इसे आप पाँच से सात मिनट तक रोस्ट करते जाइए मीडियम टू हाई फ्लेम पर। ये देखिए सात मिनट बाद प्याज का कलर ऐसा हो चुका है। अब मैं उसमें ऐड करूँगी वन कप ऑफ वाटर। एम एल से ये हंड्रेड एम एल पानी होगा, मैंने ऐड कर लिया है अनियन में। अभी जो फ्लेम है वो हाई मैंने कर दिया है। अब इसे कवर करना है मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी होने का वेट करना है। जब चार सीटी मीडियम आंच पे हो जाए तब गैस बंद कर देना है। ये देखिए, फिर जब कुकर ठंडा हो जाएगा तब मैं गैस कुकर खोलूँगी। ये देखिए कुकर थोड़ा ठंडा हो चुका है और अब मैं गैस ऑन कर दूँगी और इसे मिक्स करूँगी। बहुत अच्छे से इसे मिक्स करना है और मैश भी साथ में करते रहना है ताकि ये जो अन, जो अनियन है वो अच्छे से मैश हो जाए, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और वो प्याज खड़ी खड़ी नज़र ना आए। इसे कुछ मिनट के लिए तेज़ फ्लेम पर रोस्ट करना है और इसमें 700 ग्राम मैंने चिकन ऐड किया है। चिकन को भी बहुत अच्छे से फुल फ्लेम पर ही रोस्ट कीजिए। फ्लेम को अभी मीडियम नहीं करना है, फ्लेम बिल्कुल फुल होंगी। और इसे चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही भूनिए। फुल फ्लेम पर अलटते पलटते बराबर इसे चलाते रहिए, बिल्कुल रोकिए मत। अच्छा जी, तो आप इसको लगातार चलाते रहें। देख लीजिए मैं कैसे चला रही हूँ। अच्छा जी, तो मैं एक बात शेयर करना चाहती हूँ कि मैं किसी से भी रेसिपी किसी भी चैनल को देख कर नहीं बनाती हूँ और ये बिल्कुल मेरे तरीके से होती है या मेरे घर वालों के तरीके से बस। और अगर फिर जब ये ये रोस्ट जो है हो चुके हैं। अच्छा जी, अब मैं कवर कर दूँगी और मीडियम फ्लेम पर नहीं, मैं हाई फ्लेम पर दो सीटी होने का वेट करूँगी। दो सीटी के बाद गैस मैं ऑफ़ कर दूँगी और जब कुकर ठंडा हो जाएगा तब मैं कुकर खोल दूँगी, यानी ओपन कर लूँगी। ये देखिए, और गैस मैंने अगेन ऑन कर दिया है। अच्छा जी, इसे बहुत अच्छे से इसकी भुनाई करना है, तभी ये chicken bhuna masala बनकर रेडी होगा। तो जिस चीज़ में भुना लगाना है उसे तो ऑब्वियसली उसे भूनना ही पड़ेगा। जब तक हम भूनेंगे नहीं तब तक वो टेस्ट और टेक्सचर नहीं आएंगे। फिर इसे लगातार कुछ सेकंड तक भूनते रहिए। मैंने बीच में Salt चेक किया था, Salt बिल्कुल ठीक थे। और ये देखिए, रोस्ट मैं कर रही हूँ फुल फ्लेम पर और ये बहुत टेस्ट हो, बहुत tasty बनता है और ये बनकर तैयार भी हो चुका है। अब मैं सर्व कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए मुझे सब्सक्राइब करके। आप सब्सक्राइब करोगे तो मुझे भी रेसिपी शेयर करने में बहुत अच्छा लगेगा और सपोर्ट थोड़ा नहीं बहुत होगा अगर आप करोगे तो, और मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा। मैं अच्छी अच्छी रेसिपी आप तक शेयर भी करूँगी। और ये chicken bhuna masala बनकर तैयार है। इतना tasty था कि मैं आपसे क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छा था। एक बार बना कर देखो, मेरी बात आप मानो और कमेंट करके भी बताओ कि आपको कैसा लगा। मैं सिर्फ आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लाती हूँ और बहुत आसान तरीक़ों से लाती हूँ ताकि आप झटपट बना कर तैयार कर लो। और अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को अगेन सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए। फिर से मिलती है एक new recipe के साथ। Bye bye and thank you.